पुर्व सांसत आनंद महन की रिहाई को लेकर एक बार फिर मामला सुलग उठा है सुप्रीम कोट ने आज केंदर और राज सरकार को नोटिस भेजा है कि दो हफते के अंदर यह तै करें कि आखिर किन कारण और किस मंसा से जेल मैनुवल में बदलाव लाया गया है नमस्कार मैं सुनील पांडे बिहार अप्रेट्स डिजिटल नीज प्लेट फॉर्म पर आपका स्वागत है आनंद महन की रिहाई को लेकर बिवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है इस बीच आनंद महन अपने बेटे की शादी में सरीक हुए कई मीडिया हाउस के माध्यम से आम लोगों के बीच उनके खुशी की तस्वीरें साज़ा की गई लेकिन आज एक अलग से कहानी सामने आ रही है आपको जानकारी होनी चाहिए कि एक रिटायर आईयस अधिकारी और जी कृष्णयया की पत्नी ने दो अलग अलग याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया था और यहां मांग किया था कि आनन्द मोहन की रिहाई जो एक आईयस अधिकारी के हत्या का मामले में दोसी करार दिये गये हैं आखिर क्यों छोड़ा गया जी कृष्णयया की पत्नी अपने आरोप अपने याचिका में यहां आग्रह किया है कि किसी भी दोसी अभियुक्त को छोड़ने से पहले उसके क्राइम का नेचर और अपराधी का आच्रम देखना जरूरी होता है उनका आरोप है कि बिहार सरकार ने इन दोनों मामलों में सारे मुद्दों को इगनोर करते हुए किसी खास वज़ा से आनन्द मोहन की रिहाई किया गया है आपको यह बात जानकर आश्चर्ज होगी कि कानून व्यक्ति के मंसा को देखता है मोटो को देखता है आप हत्या करते हैं जदी किसी की और इंटेंसन जदी आपकी हत्या की नहीं है और कोई इंटेंसन से हत्या करता है तो दोनों की सजा में जमीन आस्मान का अंतर होता है सुप्रिम कोट यह जानना चाहती है कि बिहार सरकार आखिर किस मंसा से आखिर किस कारण से जेल मैनुवल में बतलाव लाया गया है जेल मैनुवल में आम आदमी की हत्या और एक लोग से वक्त की हत्या में अंतर करते हुए यह व्यक्त किया गया था कि लोग सेवक्त की हत्या जदी होती है तो अपराधी को कभी भी नहीं छोड़ा जा सकता है बिहार सरकार ने अपने जेल मैनूल में बदलाव करते हुए लोग सेवगरों के सामाने व्यक्ति के हत्या को बराबर करार दिया गया या दलील दी गई कि हत्या किसी की हो अच्छम में है लेकिन अब सवाल यह उखता है कि एक लोग सेवग जो सरकार के नीतियों को सरकार के कारियों को पूरा करने के लिए जमीन पर उतारने के लिए वह कोई एक्षन लेता है कोई काम करता है आखिर उनके मनोबल पर कैसा आसर पड़ेगा आज का आधिकारी या सोचने के लिए भी वस है कि सरकार के भी अब कोई ऐसी नीती नहीं है कि जो उनको जीवन की सुरक्षा जीते जी और मरते जी दे सकती हो यह एक बड़ा बदलाव किसी को सोचने के लिए मजबूर कर सकती है सुप्रीम कोट के दो जजों के बेंच ने आज सीधे तोर पर विहार सरकार से जवाब तलब किया है कि दो हपते के अंदर ये अपनी मंसा को किलियर करें कि आखिर क्या कारण था कि आपको जेल मैनुवल में बदलाव लाना पड़ा आनंद मोहन की रिहाई के बाद ही राजितिक तौर पर और प्रसास्निक तौर पर एक चर्चा पूरे देश में जोर सोर से चल लही है कुछ लोग इसे दलित मामले दलित एंगिल को भी देखने की कोशिस कर रहे हैं चुके जी कृष्णया दलित वर्ग से आते थे जिनकी हत्या दिसंबर 1994 में मुझफर पूर में कर दी गई थी जब वह किसी सरकारी बैठक में हिस्सा लेने के बाद गोपाल गंज लोट रहे थे कि पूरी तरफ से न्याई की जाएगी लेकिन आज स्थिति यह है कि उनके दोस्त में सजा पाए आनंद मोहन खुले आम घूम रहे हैं और इसका फायदा आम लोगों बने इसका फायदा उन्होंने जेल मैनुवल में बदलाओं के बाद उठा पाया है धन्यवाद